Hello friends, welcome back to my YouTube channel Madhu ki Pathshala. हम स्टार्ट कर रहे हैं english literature में इंपॉर्टेंट राइटर्स के mcq's की सीरीज़ और स्टार्ट करेंगे shakespeare से सबसे पहले। तो जो भी एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं या प्रीवियस एग्जाम्स में आए हुए क्वेश्चंस हैं वो हम यहाँ पे डिस्कस किया करेंगे, क्योंकि shakespeare के वर्क्स बहुत सारे हैं, लाइफ के लिए भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं, तो एक वीडियोस में तो कवर नहीं कर सकते हैं, इसीलिए काफ़ी सारी वीडियोस में इसको हम कंटिन्यू रखेंगे। और बाकी अदर राइटर्स हैं ब्रिटिश literature से रिलेटेड, इंडियन literature से रिलेटेड या वर्ल्ड literature की अगर हम बात करें तो सारे हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं, तो I hope कि आपको वीडियोस पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, when was Shakespeare born? Shakespeare कब पैदा हुआ? तो हमारे पास रहेगा 1564 आंसर रहेगा। अगर आपसे बात की जाए पूरा हमें बताना है तो क्या होएगा, 26 अप्रैल 1564 में इनका बर्थ हुआ था। और पूछा जाए आपसे डेथ के लिए कि इनकी डेथ कब हुई थी तो वो क्या रहेगा, 23 अप्रैल 1616, 23 अप्रैल 1616 में इनकी डेथ हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, where was William Shakespeare born? अब हमें उनका प्लेस बताना है कि बर्थ प्लेस कौन सा है। तो इसमें हमारे पास रहेगा स्ट्रैटफोर्ड ऑन एवॉन, ठीक है, स्ट्रैटफोर्ड ऑन अवॉन। अब ये जो अवॉन है वो क्या है, एक रिवर है और उस रिवर के ऊपर जो है स्ट्रैटफोर्ड एक स्टेट है, उसमें इनका बर्थ हुआ था। नेक्स्ट देखिए, how many plays did William Shakespeare write? William Shakespeare ने कितने जो है, अ, प्लेस लिखे हैं, तो उसमें हमारे पास क्या रहेगा, 37 प्लेस जो हैं William Shakespeare ने लिखे हैं। Venus and Adonis is a long narrative poem by William Shakespeare ने ही ये पोएम लिखी है। ऑब्वियसली हम William Shakespeare को रीड कर रहे हैं तो उन्हीं की पोएम है, ठीक है। तो अगर, अगर हम William Shakespeare से हट करके अगर मिसलेनियस क्वेश्चंस को सोल्व करते हैं तब आपको याद रखना है कि वीनस एंड एडोनिस shakespeare की एक लॉन्ग नरेटिव पोएम है। नेक्स्ट देखिए, the first folio of Shakespeare plays appeared in. हमें बताना है कि जब shakespeare जिंदा थे तो उनके वर्क्स जो है परफॉर्म किए जा रहे थे, पब्लिश हो रहे थे, लेकिन बाद में उनके दो, अ, फ्रेंड्स थे, उन्होंने मिलकर के उनके जितने भी वर्क्स थे उनको कलेक्ट किया और उनके पोर्टफोलियोज जो हैं, अ, उनके फोलियोज जो हैं वो पब्लिश करवाए। उन फोलियोज में से ये पूछ रहा है कि फर्स्ट फोलियो कब पब्लिश हुआ था, तो इसके लिए हमारे पास क्या रहेगा आंसर, सिक्सटीन थर्टी, ट्वेंटी थ्री में इनका फर्स्ट फोलियो, अ, जो है पब्लिश हुआ था। आप इसको इस तरीके से याद रख सकते हो कि 1623 में उनका फर्स्ट फोलियो आया था, 1632 में इसका आप उल्टा कर दीजिए यहाँ से तो वो हो जाएगा 32, 32 में इनका सेकंड फोलियो आया था, देन बत्ती दूनी चौंसठ होता है, तो 1664 में इनका थर्ड फोलियो आया था और जो फोर्थ फोलियो था इनका 1685 में आया था। तो इस तरीके से आप इनको याद कर सकते हो। बहुत इजी तरीका है इनके फोलियोज़ के पब्लिक, पब्लिशिंग को याद रखने के लिए कि कौन-कौन से ईयर में इनके फोलियोज पब्लिश हुए थे। नेक्स्ट देखिए, which is the shortest tragedy of Shakespeare. Shakespeare के वर्क्स में जो उन्होंने ट्रेजेडीज़ लिखी हैं स्पेशली, तो जैसे कई बार होता है कि आपको याद रखना होता है तो उसके लिए मैं निमोनिक बताती हूँ। आप होकम के नाम से उनकी ट्रेजेडीज़ को याद कर सकते हैं, ठीक है। जो मेन ट्रेजेडीज़ हैं उनकी, वैसे तो इनके अलावा भी ट्रेजेडीज़ इन्होंने लिखी हैं, लेकिन एच से क्या बन जाता है, जैसे कि हैमलेट बन जाता है, ठीक है। ओ से क्या बन जाएगा, ओथेलो। Then के से बन जाएगा किंग लियर। ए से बन जाता है Antony and Cleopatra, and M से बन जाता है मैकबेथ। तो इस तरीके से इनकी जो मेन ट्रेजेडीज़ हैं उनको आप होकम के नाम से याद कर सकते हैं। और इनमें से अगर आपसे पूछा गया है कि शॉर्टेस्ट ट्रेजेडी कौन सी है तो कौन सी रहेगी, मैकबेथ रहेगी। मैकबेथ इनकी शॉर्टेस्ट ट्रेजेडी रही है। नेक्स्ट देखिए, William Shakespeare's Julius Caesar, Antony and Cleopatra and Coriolanus are based on. अब देखिए, पहली बात तो ये कि जब आपको इनको, अ, निमोनिक में याद करना हो कि, कि कैसे हम याद रखें कि कब कौन सी चीज़ है लिखी गई है, तो आप इसको जैक के तरीके से याद रखिए। जे से क्या बन जाएगा, जूलियस एंड सीजर, ए से हो जाएगा Antony and Cleopatra, then Coriolanus C के लिए, ठीक है, जैक से याद रखेंगे। और ये जो हैं च-, तीनों वर्क जो हैं shakespeare ने कौन सा ऐसा दूसरा वर्क है जिससे इसको सोर्स को लिया, ठीक है, यानी कि उनके दिमाग में आया कि आपने वो लिखना है और वहाँ से उनके सोर्स को उठा लिया है, तो वो हमारे पास क्या रहेंगे, प्लूटार्क्स लाइव्स रहेंगे, ठीक है। यानी कि प्लूटार्क ने क्या किया था, एक ट्रांसलेशन किया था, तो उसमें से इन्होंने लिया है, तो वो क्या रहेगा, प्लूटार्क्स लाइव्स इसका फाइनल आंसर रहेगा। नेक्स्ट देखिए, sexual jealousy is a theme in Shakespeare's play, यानी कि इनमें से चार ऑप्शंस हैं, आपको बताना है कि कौन से प्ले का थीम जो है वो सेक्सुअल जेलसी रहा था। तो इसमें हमारे पास रहेगा, अ, ओथेलो। क्या रहेगा, ओथेलो। जो ओथेलो के अंदर इयागो होता है, इयागो को वहाँ से, अ, जो उनकी उसकी, अ, वाइफ थी, अ, जो हमारा मेन कैरेक्टर है ओथेलो, उससे क्या रहता है, अ, एक सेक्सुअल जेलेसी रहती है कि क्यों, अ, जो वहाँ का ड्यूक था वो उसको ज़्यादा प्रेफरेंस दे रहा था, तो इसलिए हमारे पास यानी कि ओथेलो उसकी वाइफ को डेस्डिमोना को जो है ज़्यादा प्रेफरेंस क्यों दे रहा था, तो उसके लिए आप कह सकते हो यहाँ पे कि सेक्सुअल जेलेसी का एक पॉइंट हमें यहाँ देखने को मिलता है। तो ये मेन थीम रहेगी ओथेलो की। नेक्स्ट देखिए, sexual possessiveness is a theme of Shakespeare's dash, यानी कि सेक्सुअल, अ, जो पॉजेसिवनेस है वो कौन से shakespeare के प्ले की मेन थीम रही है। इसके लिए हमारे पास आंसर रहेगा, अ, अ मिडसमर नाइट्स ड्रीम। इसको आप टिक कर लेंगे। A midsummer's night dream is a is the answer for sexual possessiveness as a theme of Shakespeare's play.
नेक्स्ट देखिए, when my love swears that she is made of truth, I do believe her though I know she lies, the author of these lines is. अब यहाँ पे हमें ऑथर ही पूछ लिया है तो ऑथर हमारे पास कौन रहेंगे इसके अंदर? William Shakespeare रहेंगे। कौन रहेंगे? William Shakespeare. और आपको ये पता करना है कि ये लाइन जो है उनके कौन से वर्क में लिखी गई है, क्योंकि डायरेक्टली लाइन से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आपके कि फ्रॉम which play या विच पोएम जो है इनकी लाइंस जो है डायरेक्टली पूछ ली जाती हैं कि from which play these lines belong to, कौन से प्ले से बिलोंग करती हैं। Then हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, ripeness is all is a line from, यानी कि ये जो लाइन है कौन से प्ले से ली गई है ये आपको बताना है। तो इसके लिए हमारे पास क्या रहेगा? राइट आंसर रहेगा किंग लियर। क्या लिखेंगे इसके अंदर? किंग लियर जो है राइट आंसर है, उसमें बोली गई है ये line ripeness is all. The Globe Theatre opened in, अब ये जो ग्लोब थिएटर है वो किसका थिएटर था? ये William Shakespeare का ही थिएटर था, उन्होंने खोला था ये, ठीक है। और ये जो है काफ़ी आप कह सकते हो कि एक रिनाउंड थिएटर रहा था एलिजाबेथन एज में, सबसे ज़्यादा ड्रामास जो हैं इस थिएटर में परफॉर्म किए जाते थे। और ये इन्होंने ओपन किया था 1599 में, ये याद रखेंगे आप 1599 में। नेक्स्ट हमारे पास है the line present fears are less than horrible imaginings, ये लाइन जो है कौन से इनके वर्क से ली गई है? तो ये क्या रहेगा इसके अंदर कि मैकबेथ लाइंस, मैकबेथ के प्ले से ली गई है। Present fears are less than horrible imaginings, तो ये क्या कहाँ बोला गया है? ये मैकबेथ में बोला गया है। नेक्स्ट देखिए, choose the correct chronological sequence of the following plays. तो देखो वैसे ही ये क्या है, सारी की सारी ट्रेजेडीज हैं, King Lear, Othello, Macbeth, Hamlet. मैंने आपको अभी बताया था हुक्म के नाम से आप इनको याद कर सकते हो और उसी के अकॉर्डिंग जो है इनका सीक्वेंस भी बनता है, तो याद रख लीजिए इसको सीक्वेंस के लिए, Hamlet, Othello, King Lear, Macbeth. देखो अब एंटनी एंड क्लियोपेट्रा इसके अंदर नहीं है तो ऑब्वियसली फिर भी उसी के अकॉर्डिंग क्या रहेंगे, ये क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में रहेंगे, सीक्वेंस में रहेंगे। तो ये हमारे पास आंसर आ जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, identify the character in the Tempest who is referred to as an honest old counsellor. यानी कि मैकबेथ के एक प्ले है the Tempest, और ये जो टेम्पेस्ट प्ले है the Tempest, ये इनका लास्ट प्ले रहा था, ठीक है। आपसे पूछा जाए कि इनका स्वैन सॉन्ग कौन सा रहा, स्वैन सॉन्ग का मतलब क्या होता है, the last writing work. तो लास्ट राइटिंग वर्क इनका कौन सा रहा? The Tempest रहा। अब जो द टेम्पेस्ट है ये इसके अंदर पूछा गया है कि who is refer to as an honest old counsellor, तो वो कौन हो जाएगा? गोंजेलो हो जाएगा। अब टेम्पेस्ट से जो है एग्जाम्स के अंदर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो टेम्पेस्ट को बहुत अच्छे से करेंगे। इसकी थीम क्या है, जैसे कि कॉलोनिज्म की जो थीम जो है इसके अंदर ली गई है, ठीक है। फेरी टेल्स का जो है इसके अंदर यूज़ किया गया है, प्रोस्पेरो जो है इसका मेन कैरेक्टर रहता है, ठीक है। तो ये सब आपने इसके अंदर याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, Frailty thy name is woman occurs in Shakespeare's. अब ये जो लाइन है फ्रेलिटी, फ्रेलिटी का मतलब क्या होता है? वीकनेस, ठीक है। वो उस तरीके से इसको जो है कॉल करता है कि frailty thy name is woman. तो ये जो है किसके अंदर बोला गया है? ये हैमलेट के अंदर बोला गया है। वो जो उसकी मदर थी, हैमलेट की मदर, उसके केस में ये वर्ड्स जो हैं बोले गए थे। नेक्स्ट देखिए, who in Hamlet suggest that one should neither be a lender nor a borrower. तो ये जो है who is, who in Hamlet suggests, यानी कि ये बात कौन कहता है, कौन सजेस्ट करता है कि एक कभी भी जो है ना तो लेंडर बनना चाहिए, उधार देने वाला, और ना ही बोरोवर यानी कि उधार लेने वाला बनना चाहिए। ये हमारे पास किस में आ जाएगा? ये होता है हैमलेट के अंदर। जब वो हैमलेट में कौन है, एक पोलोनियस है, पोलोनियस जो अपना उसका बेटा होता है लियार्टीज, जब वो बिजनेस करने के लिए बाहर जाता है तब वो उसको सजेस्ट करता है पोलोनियस। तो इसलिए सजेस्ट तो कौन कर रहा है? पोलोनियस कर रहा है, लेकिन हैमलेट के प्ले के अंदर कर रहा है। तो इसने तो हु के लिए पूछा ना, तो हु के लिए तो हम पोलोनियस को चूज करेंगे ना। अपने बेटे लियार्टीज के लिए ये वर्ड्स जो है वो यूज करता है। नेक्स्ट देखिए, which of the restoration dramatics provides King Lear with the happy ending. अब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए कि वैसे तो किंग लियर में क्या होता है, एक ट्रेजेडी है ऑब्वियसली इसके अंदर, तो जो इनकी डॉटर्स होती हैं, दो डॉटर्स जो हैं वो मर जाती हैं, ठीक है, तो वो चीज़ें इसके अंदर है। लेकिन नेहम टेट जो है, नेहम टेट क्या करता है, उसकी एंडिंग को चेंज कर देता है, हैप्पी एंडिंग में कन्वर्ट कर देता है। तो this is no more tragedy according to Nahum Tate. तो वहाँ पे इनका बड़ा अच्छा रोल रहता है। एक तो हैमलेट की ये एंडिंग को चेंज कर चेंज करते हैं और एक हमारे पास किंग लियर की एंडिंग को चेंज करते हैं। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। तो नेहम टेट का नाम आप याद रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, which play of Shakespeare opens with the line if music be the food of love play on. अगर म्यूजिक लव है फूड का, फूड है लव का, तो इसको आप बजाते रहिए। तो ये जो लाइन है ये कौन से प्ले में बोली गई है, और ये जो प्ले आपका रहेगा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। क्यों रहेगा? क्योंकि इससे रिलेटेड आपके ना केवल लाइंस जो हैं वो इंपॉर्टेंट रहती हैं, इनके कैरेक्टर्स भी बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं। और ये प्ले हमारे पास है ट्वेल्थ नाइट, ये आपने एमए के कोर्स में भी पढ़ा हुआ होगा, तो इस प्ले को आप बहुत अच्छे से कर लेंगे। Twelfth Night, if music be the food of love play on. Next देखिए, the mousetrap is dash, a chivalry poem, short story told by Chaucer, a play by Dryden और name of the play within play Hamlet. तो ये हमारा इसका करेक्ट आंसर रहेगा। माउस ट्रैप क्या है? हैमलेट प्ले के अंदर फिर एक प्ले होता है, उस प्ले को हमने क्या बोला है? माउस ट्रैप बोला है, और ये काफ़ी बार एग्जाम्स में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट देखिए, Rape of Lucrece is a long poem by, यानी कि पहले कौन सा आया था? वीनस एंड एडोनिस जो है वो भी किसने लिखी है? shakespeare ने लिखी है। और ये जो लॉन्ग पोएम है the rape of ल्यूक्रेस, ये भी किसने लिखी है? ये भी William Shakespeare ने लिखी है। तो आंसर हो जाएगा ए हमारे पास। नेक्स्ट देखिए, which one of the following was the most important theatre of Elizabethan age. तो एलिजाबेथन एज में अगर हम बात करते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट थिएटर कौन सा रहता है? वो ग्लोब ही रहता है। और ये किसने बनवाया था? William Shakespeare ने बनवाया था। कब बनवाया था? 1599 में ये थिएटर बनवाया गया था। Shakespeare took many characters and incidents from Plutarch's Lives 1597, who translated this book into English. अब देखो, पहले मैंने आपसे ये चीज़ पूछी थी कि ये जो हमारे पास वर्क है जैक के नाम से अगर हम पूछते हैं तो वो रोमन प्लेज हैं हमारे पास। अभी मैंने ऊपर जिक्र किया था जी जे ए सी के नाम से, Julius and Caesar, Antony and Cleopatra and Coriolanus. तो ये हमारे पास क्या है? रोमन प्लेज हैं। क्या है ये? रोमन प्लेज हैं। और ये इनका सोर्स जो है वो क्या रहा था? प्लूटार्क्स लाइव्स रहा था। तो इसको ट्रांसलेशन किसने किया था? ट्रांसलेट किसने किया था? टॉमस नॉर्थ ने किया था। तो नॉर्थ का North translation of Plutarch's Lives आपसे पूछा जाए तब भी आप उसको करेक्ट कर सकते हैं, और सिंपल प्लूटार्क्स लाइव्स आता तब भी आप उसको करेक्ट कर सकते थे। तो ये किसने किया था? टॉमस नॉर्थ ने जो है इसका ट्रांसलेशन किया था। Puck is a character in Shakespeare's play. अब पक के लिए पूछ रहे हैं कि ये एक कौन था? फूल था। और ये फूल जो है कौन से जो है प्ले में आपको दिखाई देता है। तो ये कैरेक्टर आपका बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। देखिए, मैं बार बार जब भी जो भी कोचिंग कर रहे हैं या जब भी मैं पढ़ाती हूँ बच्चों को तो भी मैं यही बोलती हूँ कि मेन कैरेक्टर्स तो आपको ध्यान रखने ही रखने हैं, क्योंकि वो तो एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो ही जाते हैं। लेकिन जो माइनर कैरेक्टर्स होते हैं उनको भी आपने दिमाग में रखना है। आजकल माइनर कैरेक्टर से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं।
और जैसे कि पक है, पक जो है एक फूल है इसके अंदर, ठीक है, आप कह सकते हैं क्लोन है, ठीक है, एक क्लोन है, तो उस क्लोन से भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो मैंने अपने टेलीग्राम चैनल Madhu ki Pathshala पर एक जो है पीडीएफ शेयर की थी, एक छोटा सा वर्क, उसके अंदर सारे जो shakespeare के फूल्स बनते हैं सारे प्लेस के अंदर, वो मैंने उसके अंदर पोस्ट किए थे। तो आप उसको बिल्कुल भी जो है हल्के में मत लेना, क्योंकि उससे क्वेश्चंस आपके निकलते ही निकलते हैं, ठीक है। क्लाउन कह सकते हो तो, या फूल कह सकते हो, या आप उनके सर्वेंट उनको बोल सकते हो, ठीक है, जोकर। तो ये हमारे पास कौन रहेगा, पक्का मिड समर नाइट्स ड्रीम जो है इसका करेक्ट आंसर रहेगा। मिड समर नाइट ड्रीम्स के अंदर आपको ये कैरेक्टर देखने को मिलता है। एक जो है फॉलस्टॉफ के बारे में पूछा जाता है, एक फॉलस्टॉफ है, ठीक है। तो आपको मैं ये होमवर्क दे रही हूँ कि फॉलस्टॉफ का आपने पता लगाना है कि कौन से shakespeare के प्ले में ये कैरेक्टर आपको देखने को मिलता है। नेक्स्ट देखिए, the main source of Shakespeare's Othello is. Othello जो एक इनका प्ले है, ट्रेजेडी है, उसका सोर्स क्या है, कहाँ से उन्होंने ये आइडिया लिया था कि उन्हें ओथेलो एक जो है प्ले उनको लिखना है, ये कैपिटल कर लीजिएगा, ठीक है। तो इसमें हमारे पास कौन सा रहेगा, an Italian tale in Hecatommithi, Italian tale of Hecatommithi जो है इनका एक सोर्स रहा था जहाँ से उनको आइडिया मिला कि उन्हें ओथेलो लिखना है। तो इस वीडियो में अभी हम 25 क्वेश्चन ही shakespeare के जो है शेयर कर रहे हैं, आगे इस सीरीज़ को मैं कंटिन्यू रखूँगी, ठीक है। तो अगर आपको वीडियोस अच्छी लगती हैं तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। अगर आप और किसी राइटर पे अगर आप चाहते हैं कि मैं वीडियोस बनाऊं तो उसके लिए आपके सजेशंस बहुत ज़रूरी रहते हैं, तो आप मुझे सजेशंस दे सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंडियन राइटर्स और ब्रिटिश राइटर्स जो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे उनके लिए मैं वीडियो बनाऊंगी ही बनाऊंगी, उसमें कोई डाउट है ही नहीं, ठीक है। तो thank you very much for being with us.